जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point पे। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए आर एस अग्रवाल मैथ का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूँ। देखिए 126 नंबर तक मैं पढ़ा चुका हूँ दोस्तों। आज हम लोग अनुपात समानुपात पढ़ रहे हैं, तो 126 नंबर तक मैं पढ़ा चुका हूँ। अगर पिछला वीडियो नहीं देखे होंगे तो उसको देख ले। आज हम लोग 127 नंबर से चलेंगे। तो देखिए पहला प्रश्न क्या है आपका, जितने समय में एक खरगोश पांच छलांगे लगाता है उतनी ही देर में एक कुत्ता तीन छलांग लगाता है। यदि कुत्ते की एक छलांग में तय की गई दूरी खरगोश की तीन छलांगों में लगाई गई दूरी के बराबर हो तो कुत्ते व खरगोश की चालों का अनुपात क्या है? देखिए सिंपल सा प्रश्न दोस्तों, इसके लिए तो आपको पेन भी उठाने की जरूरत नहीं है, लेकिन चलिए मैं बताता हूँ। यहाँ एक खरगोश पांच छलांग लगाता है और कुत्ता तीन छलांग लगाता है। यहाँ लिखिए खरगोश, ये हो गया खरगोश दोस्तों, और ये हो गया कुत्ता। अब ये जो है खरगोश पांच छलांग लगाता है और कुत्ता तीन छलांग लगाता है। उसके बाद बोल रहा है यदि कुत्ते की एक छलांग में तय की गई दूरी खरगोश के तीन छलांगों में लगाई दूरी के बराबर है, कुत्ता एक छलांग लगाता है तो खरगोश तीन छलांग लगाता है, जो दोनों बराबर है। अब क्या करेंगे हम, इसको इस तरह से गुणा करेंगे, तिरछा गुणा कर देंगे। तो ये पांच को एक से गुना करेंगे तो ये पांच आ जाएगा और ये तीन को गुना करेंगे तीन से तो ये नौ आ जाएगा। यानी कुत्ता नौ छलांग लगाता है और खरगोश पांच छलांग लगाता है। यहाँ पूछ रहा है कुत्ते व खरगोश की चालों का अनुपात, तो कुत्ता व खरगोश, कुत्ता व खरगोश कितना हो गया? देखिए कुत्ता हमारा यहाँ नौ है और खरगोश यहाँ पांच है, तो कुत्ता हमारा नौ हो गया और खरगोश पांच हो गया। यही हमारा आंसर हो गया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ाते बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। इसीलिए मैंने बोला कि इस पे क्वेश्चन में आपको पेन उठाने की भी जरूरत नहीं है। चलिए अब देखिए 128 नंबर प्रश्न दोस्तों, 128 नंबर प्रश्न क्या रहा है, एक परीक्षा में परवीन तथा विजय के प्राप्तांक का अनुपात चार अनुपात पाँच है, जबकि विजय तथा सुरेश के प्राप्तांकों का अनुपात तीन अनुपात दो है। परवीन तथा सुरेश के प्राप्तांकों का अनुपात क्या है? देखिए सारे के सारे सिंपल प्रश्न दोस्तों, लेकिन अच्छे से आप लोग कॉपी में नोट करते जाइए। मैं पूरा चैप्टर एक एक क्वेश्चन पढ़ा दिया हूं दोस्तों। एक परीक्षा परवीन तथा विजय, ठीक है, ये परवीन हो गया तथा ये विजय हो गया।
इनका अनुपात चार अनुपात पाँच है, चार अनुपात पाँच है, ठीक है। फिर बोल रहा है विजय तथा सुरेश का प्राप्तांक तीन अनुपात दो है। ये विजय हो गया और ये सुरेश हो गया, इसका तीन और दो है। अब हम इसको कैसे लिखते हैं, देखिए परवीन और विजय, उसके बाद जो है विजय के नीचे विजय लिख देंगे और सुरेश के यहाँ लिख देंगे। अब हम इसको इधर बढ़ाते दोस्तों और इसको इधर बढ़ा दीजिएगा, उसके बाद आ जाएगा परवीन, विजय और सुरेश, इस तरह से आ जाएगा दोस्तों। अब जैसे हम लिखे उसी तरह लिख दीजिए, परवीन, विजय और सुरेश। परवीन का यहाँ पर देखिए चार है, विजय का पाँच है, तो चार अनुपात पाँच, और यहाँ पर विजय का देखिए तीन है और सुरेश का दो है, तो ये तीन हो गया और ये दो हो गया। और अभी हम बताए कि पाँच को इधर बढ़ा दीजिए तो ये पाँच इधर बढ़ जाएगा और ये तीन इधर बढ़ जाएगा, तो ये तीन हो गया। अब इसको गुना कर कीजिए, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह और चार तिया बारह। अब हमसे पूछ रहा है परवीन तथा सुरेश का प्राप्तांक, तो परवीन हमारा ये हुआ और सुरेश ये हुआ, तो बारह अनुपात दस। अब इसको काट देते हैं पहले हम, ठीक है, बारह अनुपात दस, क्योंकि दो ही का पूछ रहा है तो दो काट दीजिएगा चलेगा, तो दो छके बारह और दो पचे दस, तो हमारा छः अनुपात पाँच आ गया आंसर दोस्तों। क्या आया, परवीन और सुरेश, तो छः अनुपात पाँच यही हमारा आंसर आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। ये हमारा आंसर आ गया। अब देखिए एक सौ उनतीस नंबर प्रश्न दोस्तों, एक सौ उनतीस नंबर प्रश्न क्या रहा है, एक परीक्षा में अंशुल ने अंशुल ने अंग्रेजी में विज्ञान से दुगने अंक लिए। अंग्रेजी विज्ञान तथा गणित में उसके कुल प्राप्तांक 180 थे। यदि अंग्रेजी तथा गणित में उसके प्राप्तांकों का अनुपात दो अनुपात तीन हो तो विज्ञान में उसके प्राप्तांक कितने थे? देखिए दोस्तों, विज्ञान और अंग्रेजी, ठीक है, देखिए अंशुल ने अंग्रेजी और विज्ञान में दुगने अंक लिए। फिर बोला है अंग्रेजी और विज्ञान, तो सिर्फ हम इसको यहाँ उलट दे रहे हैं। ये हो गया विज्ञान, एक मिनट, विज्ञान यहाँ भी, यहाँ वही अंग्रेजी यहाँ भी, चलिए ठीक है, विज्ञान और अंग्रेजी लिखते हैं, विज्ञान और अंग्रेजी ये हो गया। फिर अंग्रेजी और विज्ञान, ये अंग्रेजी अंग्रेजी के नीचे लिख दीजिए और विज्ञान इधर बढ़ जाएगा।
अब देखिए ये इधर बढ़ जाता है और ये हमारा इधर बढ़ जाता है। अभी हम बताएं आप लोगों को। तो अंग्रेजी और विज्ञान बोल रहा है अंग्रेजी में विज्ञान से दुगने अंक है, तो अंग्रेजी में, अंग्रेजी में साइंस है, ठीक है, दुगने अंक है, ये एक है तो ये कितना है, दो है। फिर बोल रहा है गणित में दुगने अंक लिए अंग्रेजी विज्ञान तथा गणित में उसके कुल प्राप्तांक 180 थे। उसके बाद यहाँ बोल रहा है अंग्रेजी और गणित में उसके प्राप्तांक दो अनुपात तीन है, अंग्रेजी और गणित, ठीक है, अंग्रेजी और गणित, एक मिनट दोस्तों, अंग्रेजी और गणित, ठीक है, ये दोस्तों हमारा ये जो विज्ञान लिखे हैं यहाँ पे गणित होगा, ठीक है, ये थोड़ा सा मिस्टेक किए क्योंकि यहाँ अंग्रेजी और गणित है, ये हमारा गणित हो गया। तो अब अंग्रेजी और गणित, तो अंग्रेजी दो है और ये गणित तीन है, तो यहाँ ये दो आ जाएगा, ये तीन आ जाएगा, ये मैथ लिख दीजिए। अब ये दो इधर बढ़ जाएगा और ये दो इधर बढ़ जाएगा। अब इसको गुणा कीजिए, दो, दो दूनी चार और तीन दूनी छः आएगा। अब बोला है अंग्रेजी विज्ञान तथा गणित में उसके कुल प्राप्तांक 180 है, तो कितना है 180। अब इसको जोड़ते हैं तो छः चार दस दो बारह, बारह बराबर एक सौ अस्सी। अब इसको काट दीजिए तो एक मिनट, ये कटता है, इसको काट लीजिए दोस्तों। ये हो गया एक, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तीन छः, ये कट गया। अब कट गया तो यहाँ हमारा जो है सो छः आएगा दोस्तों, कितना आएगा, ये छः आया। छः बराबर एक सौ अस्सी तो एक बराबर छः तिया अठारह, एक जीरो, यानी एक बराबर हमारा जो आ गया तीस आ गया दोस्तों। अब पूछ रहा है तो विज्ञान में उसके प्राप्तांक कितने हैं, विज्ञान, विज्ञान में कितने प्राप्तांक हैं। ये यहाँ दोस्तों, यहाँ देखिए हम थोड़ा सा मिस्टेक किए थे, वहाँ मिस्टेक हुआ था तो यहाँ भी मिस्टेक हुआ है, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा विज्ञान, विज्ञान, ये हमारा हो जाएगा अंग्रेजी और ये हो जाएगा मैथ यानी गणित।
ये हो गया दोस्तों। तो विज्ञान में कितना है? यहाँ एक है। अब इसको हम एक से गुना कर देते हैं, ये कितना आ जाएगा? तीस आ जाएगा दोस्तों, यही हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो विज्ञान में उसके प्राप्तांक कितने हैं? तो तीस। देखिए यहाँ विज्ञान लिखा था। ठीक है, तो चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए 130 नंबर, 130 नंबर प्रश्न कर रहा है, पांच केले चार सेवों का मूल्य तीन केले तथा सात सेवों के मूल्य के बराबर है। एक केले तथा एक सेब के मूल्यों का अनुपात क्या है? देखिए पांच केले और चार सेब, पांच केले प्लस तीन चार सेब, चार सेब का मूल्य तीन केले और सात सेबों के मूल्य के बराबर है। तीन केले और सात सेब कितना? तो सात सेब, सात सेब के मूल्य के बराबर है। अब हम इसको क्या करते हैं, ये केला जो है, केला ये इधर आ जाएगा और ये सेब उधर चला जाएगा। ठीक है, तो जब ये बराबर तीन केले जो बराबर किधर आएगा तो प्लस में तो ये माइनस में हो जाएगा, तो पांच केले माइनस तीन केले बराबर ये सात सेब है, ये चार जब इधर से इधर जाएगा तो ये उधर जाकर के ये प्लस में तो ये प्लस में जब तो उधर जाकर के माइनस में हो जाएगा, तो सात सेब माइनस चार सेब। अब इसको घटा दीजिए, पांच केले में तीन केले घट गए तो दो केले बराबर सात में चार गया तो तीन सेब हो गया। कितना हो गया? तो तीन सेब हो गया। अब हमारा जो होगा सो केला हमारा हो जाएगा तीन और सेब हो जाएगा चार, क्योंकि बराबर के इधर का होता है। ठीक है, तो हमसे पूछ रहा है सेब तथा एक केले तथा एक सेब, केले तथा सेब का मूल्य। अब देखिए केला तीन हो गया और सेब कितना हो गया पांच, सेब कितना हो गया दो, तभी हमारा अनुपात आया। तो सही आंसर क्या आया? तीन अनुपात दो, ये ए नंबर आया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और पीडीएफ के लिए दोस्तों आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लें, मैं वहाँ सारा का सारा पीडीएफ डाल देता हूँ। अब देखिए 131 नंबर प्रश्न बोल रहा है, हरि के पास कुछ गाय तथा कुछ मुर्गे हैं, यदि कुल सिरों की संख्या 48 तथा पैरों की संख्या 140 हो तो उसके पास कितने मुर्गे हैं? इसका एक फॉर्मूला है दोस्तों, आप लोग नोट कर लीजिएगा।
देखिए फॉर्मूला क्या है, पैर माइनस सिर, ये ब्रैकेट बंद। अगर आपसे मुर्गा पूछ रहा है, दो पैर वाला पूछ रहा है तो यहाँ चार से गुना करेंगे, और चार पैर वाला पूछेगा तो दो से गुना करेंगे, लेकिन यहाँ दो पैर से पूछ रहा है तो यहाँ चार से गुना करेंगे और बटा में दो कर देंगे, बस इतना ही करना है। ये आपका फॉर्मूला हो गया। तो पैर कितना है, तो सिरों की संख्या अड़तालीस और पैरों की संख्या 140, तो ये 140 माइनस सिर कितना है अड़तालीस, अड़तालीस गुने दो, सॉरी ये अड़तालीस गुने चार, क्योंकि ये मुर्गा पूछा दो पैर वाला तो यहाँ चार से गुना होगा, बटा में दो कर देंगे। अब इसको कर दीजिए 140 माइनस अड़तालीस दो चौके चार अट्ठे बत्तीस, तीन हाथ में चार चौक सोलह, सोलह तीन बानवे, एक सौ बानवे। अब दो से डिवाइड कर दीजिए। अब हम एक सौ बानवे में 140 को घटा देंगे तो चालीस बावन आ जाएगा। कितना आ जाएगा? बावन। ये प्लस माइनस का कोई वैल्यू नहीं है यहाँ पर दोस्तों, ठीक है, कि माइनस में आ रहा है, ये बटा दो। अब इसको काटेंगे तो ये छब्बीस आ जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो कितने मुर्गे हैं? तो छब्बीस है। तो सही आंसर क्या हो गया? तो छब्बीस। लेकिन अगर आपसे पूछा जाता कि कितने गायें हैं, तो देखिए सिर की संख्या अड़तालीस था, तो अड़तालीस में हम इस छब्बीस को घटा देंगे तो उतना गाय आ जाएगा, सिंपल सा बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए 132 नंबर प्रश्न, 132 नंबर प्रश्न है, 126 प्रति किलोग्राम 135 प्रति किलोग्राम की दो प्रकार की चाय को तीसरे प्रकार की चाय के साथ एक एक दो के अनुपात में मिलाया गया। यदि इस प्रकार बने मिश्रण का मूल्य एक सौ तिरपन रुपये प्रति किलोग्राम हो तो तीसरे प्रकार की चाय का मूल्य प्रति किलोग्राम क्या है? चलिए एक बार इसको क्लियर करता हूं। तो एक तो है एक सौ छब्बीस रुपये प्रति किलोग्राम चाय, एक सौ छब्बीस रुपये। दूसरा है एक सौ पैंतीस, कितना है? एक सौ पैंतीस रुपये किलोग्राम, ठीक है। और प्रति किलोग्राम दो प्रकार की चाय को तीसरे प्रकार की चाय के साथ एक एक दो के अनुपात में मिलाया गया, तो तीसरे प्रकार की चाय एक किलोग्राम। अब ये जो मिलाया गया एक एक दो के अनुपात में, ये मिलाया गया एक, ये मिलाया गया एक और ये मिलाया गया दो। अब इसको गुना कर दीजिए तो 126 आएगा, ये 135 और ये हमारा आ जाएगा टू एक्स, ठीक है। और बोल रहा है तीसरे प्रकार की चाय, अच्छा अच्छा हाँ देखिए एक सौ छब्बीस और पैंतीस दो प्रकार की चाय को तीसरे प्रकार की चाय के साथ एक एक दो का अनुपात में मिलाया गया। अब हमारा जो है इसको किस अनुपात में मिलाया गया, तो एक सौ तिरपन अच्छा इस प्रकार बने मिश्रण का मूल्य एक सौ तिरपन रुपये प्रति किलोग्राम, मतलब टोटल का मूल्य एक सौ तिरपन रुपया है। और चाय कितना प्रकार का है, इसको जोड़ो एक दो, दो और दो चार, ये चार हो जाएगा। ये चार से इसको गुना कर दीजिए, चार तिया बारह, चार पचे बीस, एक इक्कीस, दो हाथ में चार गम चार दो छः, छः सौ बारह आ गया दोस्तों। कितना आया? तो छः सौ बारह। और जब हम इसको जोड़ते हैं तो ये आ जाता है एक सौ छब्बीस और एक सौ पैंतीस को जोड़ेंगे हम तो हमारा दो सौ इकसठ आ जाएगा। दो सौ इकसठ, ये दो सौ इकसठ आया दोस्तों, एक मिनट, एक सौ इकसठ और प्लस टू एक्स। अब हमारा छः सौ बारह आएगा और टू एक्स बराबर छः सौ बारह माइनस दो सौ इकसठ इधर आके घट जाएगा तो दो सौ इकसठ। अब दो सौ इकसठ two x, sorry two x छः सौ बारह में दो सौ इकसठ को घटाएंगे तो हमारा तीन सौ इक्यावन आएगा, तीन सौ इक्यावन। और एक्स बराबर जब इसको हम डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा, कितना आ जाएगा, एक सौ पचहत्तर पॉइंट पाँच आ जाएगा दोस्तों, एक सौ पचहत्तर पॉइंट पाँच, यही हमारा आंसर आ जाएगा। एक मिनट, एक सौ पचहत्तर पॉइंट पाँच आ जाएगा। दो से डिवाइड के तीन सौ इक्यावन का तो एक सौ पचहत्तर पॉइंट पाँच आ जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो सही आंसर क्या हुआ, एक सौ पचहत्तर पॉइंट पाँच, ये सी नंबर दोस्तों। दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। चलिए कल मिलते हैं, thank you.